हेलो फ्रेंड्स आज की वीडियो बहुत ही ज़ाद इंट्रेस्टिंग होने जा रही है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम कुछ ऐसी फ्रेजल वर्ब देखेंगे जिनका हम अपटी डेटो डे लाइफ में बहुत ज़ादा यूज़ करते हैं आज की वीडियो आज की पहली फ्रेजल वर्ब होगी गेट अक्रोस का मतलब होता है तुमेंज टूमेक समवन अंडरस्टेंड मतलब के अपने विचार या बात को दूसरों तक पहुचाना या समझाना इसके लिए मिज़ करेंगे गेट अक्रोस का चलो इसे एक्जामपल से स पूछ रहा है कि क्या आपका भाषन भीड तक पहुचा क्यों ने भीड को एक भाषन दिया तो कोई पूछ रहा है कि क्या आपका भाषन भीड तक पहुचा पहुचा मतलब क्या भीड तुमारे भाषन को समझी इस इंगलिशन बोलेंगे इसका एक और एक्जामपल देखत पता नहीं उसे यह कैसे समझाओ तो किसी को कुछ समझाना चाहती है Confuse मैं कह रही है कि पता नहीं उसे यह कैसे समझाओ तो इस इंगलिश में बोलेंगे I don't know how to get this across to him यानि पता नहीं उसे यह कैसे समझाओ I don't know how to get this across to him इसका last example देखते हैं, यहाँ पर यह जो उनके छात्र हैं, उन्हें कुछ समझाना चाह रहे हैं, अपने विचारों उन्हें तक पहुचाना चाह रहे हैं, लेकिन बता नहीं पाए, तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि वे अपने विचारों को छात्र तक नहीं पहुचा सके, यान यानि वे अपने विचारों को छात्रों तक नहीं पहुचा सके, they couldn't get their ideas across to the students. नेक्स्ट फ्रेजल वर्ब होगी फ्रेंड्स, गेट अलोंग, गेट अलोंग का हम बहुत जादा यूज़ करते हैं, इसका मतलब होता है अच्छे संबंध होना, यानि आपस में बात बन जाना, आपने इस तरीके से लोगों कहते सुना होगा, कोई कहता है कि मेरी उससे बनती है, तो इस तरीके से जब भी हम बोलते हैं, हम यूज़ करते हैं, गेट अलोंग का, तो चलो इसे एक्जामपल से बहुत अच्छे समझते हैं, यहाँ पर यह दोनों एक दूसरे से नाराज हैं, यह कह रहा है कि हमारी आपस में बनती नहीं है, यानि हमारे आपस में इसका एक और एक्जामपल होगा, उसकी अपनी बहन भाई के साथ नहीं बनती, यहाँ पर इस लड़की के बारे में कहा जा रहा है कि उसकी अपने बहन भाई के साथ नहीं बनती, यानि उसकी अपने बहन भाई के साथ अच्छे रिलेशन नहीं है, यानि उसकी अपने बहन प्रोश्यों से अच्छे संब्द है, इसका मतलब है कहने का कि मेरी मेरे प्रोश्यों के साथ अच्छे से बन जाती है, इस इंग्लिश में बोलेंगे, I get along well with my neighbors, I get along well with my neighbors, I get along well with my neighbors, next phrase अलोग की friends, get around, get around का मतलब है, अलग-अलग जगाओं पर जाना ये यातरा करना अलग-अलग जगाओं पर जाना ये यातरा करना मतलब कि घूमना तो इसको example से बहुत अच्छे समझते हैं यहाँ पर यह कह रहा है कि London में एक जगा से दूसरी जगा यातरा करना असान है इस English में बोलेंगे It's quite easy to get around London It's quite easy to get around London यानि London में एक जगह सा दूसरी जगह जाना आसान है It's quite easy to get around London Next होगा इसका example तुम शहर में घूमने के लिए बसो का इस्तेमाल कर सकते हो तो हम किसी को एक advice दे रहे हैं कि तुम शहर में घूमने के लिए एक जगह से दूसरी जगह जातरा करने के लिए बसो का इस्तेमाल कर सकते हो इसका last example देखते हैं बिना नक्षे के शहर में घूमना आसान नहीं है तो कहना चाहरा है कि बिना नक्षे के शहर में एक जगह से दूसरी जगह यातरा करना आसान नहीं है इस English में बोलेंगे It's not easy to get around the city without a map It's not easy to get around the city without a map यानि बिना नक्षे के शहर में घूमना आसान नहीं है It's not easy to get around the city without a map Next होगा friends, get away Get away के काफी जादा यूज होते है तो इसमें हम इसके दो यूज देखेंगे सबसे पहला जो इसका यूज है किसी व्यक्ती या जगह से बच कर भागना है यानि के to escape from a person or place तो इसको एक्जामपल से बहुत अच्छे समझेंगे यहाँ पर एक पुलिस ओफिसर ने उसे पकड़ लिया था लेकिन वो बच कर भाग गया तो चोड के बारे हम बात चल रही है कहा जा रहा है कि एक पुलिस ओफिसर ने उसे पकड़ लिया था लेकिन वो बच कर भाग गया तो यहाँ पर हम get away का यूज करेंगे यह मत सोचो कि तुम जूट बोलकर बच सकते हो, तो यहाँ पर यह हम से कह रहा है कि यह मत सोचो कि तुम जूट बोलकर बच सकते हो, इस इंगलिश हम बोलेंगे, गेटवे का दूसरा यूज़ होगा friends तो इसका जो दूसरा यूज़ है वो तब होता है कि जब हम अपने काम आम से परिशान हो जाते हैं थक जाते हैं तो हम सोचते हैं कि चलो कहीं चलें घूमका हैं मस्ती वस्ती करें थोड़ा आराम करें इस situation में हम get away का यूज़ करते हैं तो यहाँ पर इसको example से बहुत अच्छे समझेंगे यहाँ पर यह से कह रहा है कि क्यों न हम कुछ दिनों के लिए London चलें इस English हम बोलेंगे Why don't we get away to London for a few days क्योंकि अपने काम से बिल्कुल ठक चुके हैं इसलिए से सला दे रहा है कि क्यों न हम कुछ दिनों के लिए London चलें Why don't we get away to London for a few days Next phrase अलवर भोगी friends Get back Get back का तो बहुत ही जादा यूज़ होता है बहुत आसान भी है Get back का मतलब होता है वापस लोटना है वापस आ जाना So इस example से समझते हैं तुम अमेरिका से कब लोटे इस English हम बोलेंगे When did you get back from America When did you get back from America So friends एक छोटी सी टाइपिंग मिस्टेक हो गई है You की जगा from लिखा गया तो यह होगा When did you get back from America यनि तुम अमेरिका से कब लोटे एक और example देखते हैं यहाँ पर यह कह रहा है कि काम पर वापस जाने का समय आ गया है चलो यहाँ से चलें इस English हम बोलेंगे It's time to get back to work Come on, get out of here It's time to get back to work Come on, get out of here यानि काम पर वापस जाने का समय आ गया है चलो यहाँ से चलें Next होगा friends Get across Get across का हम use देख चुके हैं सबसे पहले हमने इसी का use देखा था तो इसका एक और example है मैं आपको दिखा रहा हूँ Get across का मतलब तो यह होता है न अपने विचारों यह बात को दूसरों तक पहुचाना इसके लिए हम get across का use करते हैं तो यहाँ पर का जा रहा है कि वो अपने विचारों को लोगों तक पहुचाने में अच्छी नहीं है तो यहाँ पर इस लड़की को इन्हें सब को कुछ समझाना था लेकिन यह समझाना ही पाई अपने विचारों दूसरों तक नहीं पहुचा पाई तो वो कह रहा है कि वो अपने विचारों को दूसरों तक पहुचाने में अच्छी नहीं है इस English हम बोलेंगे She is not very good at getting his ideas across यहाँ पर हर आएगा She is not very good at getting her ideas across यानि वो अपने विचारों को लोगों तक पहुचाने में अच्छी नहीं है Next one our friends, take out Take out का मतलब होता है किसी को किसी जगा खाने घुमाने के लिए ले जाना Date पर हम किसी को ले जाते हैं उसके लिए भी take out को यूज होता है तो यहाँ पर ही कह रहा है कि मैं उसे date पर ले जाना चाहता हूँ इस English हम बोलेंगे I want to take her out on a date I want to take her out on a date I want to take her out on a date So friends, आज की वीडियो में बस इतना ही ज़रूर बताना आपको इस वीडियो कैसी लगी और यह लास्ट का जो एक्जामपल है Take out कि हमने परानी वीडियो जो बनाई थी ना फ्रेजल वर पर उसे भी देखना उसमें हमने यह अच्छे समझाया है और पर वीडियो बनाऊंगा So friends, अगर यह वीडियो चले लगी तो लाइक ज़रू कर देना And thank you so much for watching this video friends